तो JKSSB VLW या फिर Panchayat Secretary की बात करेंगे, एग्जाम डेट आपके सामने आ चुका है, दिसंबर के मंथ में एग्जाम होने जा रहा है। अगर जो टेंटेटिव डेट दी गई है उसी के हिसाब से अगर एग्जाम होता है तो लास्ट थर्टी डेज रहने वाले हैं, जितना भी टाइम हमारे पास रहता है। एक रिवीजन क्लासेस आपके सामने आ रही हैं। रिवीजन क्लासेस में क्या रहने वाला है आपने पढ़ा होगा ज़रूर, तो आपने चेक करना है। फिर नहीं भी पढ़ा होगा तो भी आप एमसीक्यू जो वीडियोस आपके सामने आने वाली है ये आपके लिए इन्फॉर्मेटिव और इम्पोर्टेंट रहने वाली हैं। पहली दिन है तो मैं आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ किस तरह की सीरीज चलने वाली है। इनिशियल लेवल पर डेली ट्वेंटी क्वेश्चन आपके सामने आया करेंगे। ट्वेंटी क्वेश्चन में पैटर्न का यह रहा करेगा, आपके सामने gk का सेक्शन है, पहले जैसे सेक्शन है वैसे चलेंगे। gk के सेक्शन के चार क्वेश्चन रहेंगे, फिर वैसे ही reasoning के भी चार होंगे, इंग्लिश के भी चार होंगे, आपका मैथमेटिक्स के भी चार होंगे, कंप्यूटर के भी चार क्वेश्चन रहने वाले हैं। स्टार्टिंग में ये पैटर्न लेके चलूंगा, बाद में अगर रिस्पॉन्स अच्छा मिलता है तो हर सेक्शन से पांच क्वेश्चन छह क्वेश्चन वो रिस्पॉन्स के ऊपर डिपेंड करता है। तो आज की वीडियो आप डेमो लेके चलो, एक फीडबैक मुझे दे देना, फिर उसके हिसाब से आगे हम कवर करना स्टार्ट कर देंगे। इंपॉर्टेंट रहने वाली है आज की वीडियो। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आएगा, आपने लास्ट में बताना है ट्वेंटी में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए, कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं। आज का फर्स्ट, और जितने भी क्वेश्चन आपके सामने आएंगे सभी के सभी किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है ये वाले। जैसे gk के क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहे हैं, पहला क्वेश्चन, और gk के जो भी क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहे हैं ये दो हज़ार तेईस में जो एग्जाम हुए एसएससी के, जेकेएसएसबी के, जिसके भी हुए, वहां पर आए हुए क्वेश्चन है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में है, which two head rivers merge to form the river Ganga. अब एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन आपके सामने लेकर आया हूँ, कौन सी दो नदियां जो मिलकर तो गंगा नदी बनाती हैं। ऑप्शन चार आपके सामने दिए गए, आप देखिए और बताइए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में आपको देखने को मिल रहा है अलकनंदा और भागीरथी, ये दोनों नदियां मिलती है देवप्रयाग में जाके, फिर वहां पे गंगा नदी बनती है, उसके बाद गंगा नदी नाम उसका पड़ता है। तो इसका मतलब option number D correct answer हो जाएगा। फिर प्रयागराज से आगे गंगा बन के निकलती है ना, तो गंगा के अंदर के ट्रिब्यूटरीज हैं, अगर आपने याद किया होगा वो स्पीड थ्री जी की स्पीड है ना, राम गंगा, इस तरह से फिर थ्री जी वाली नदी आ जाती है, फिर लास्ट में महानदी आ जाती है, इस तरह से करके वो ट्रिब्यूटरीज क्या है वो आपको जरूर पता होना चाहिए। फिलहाल जो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अलकनंदा और भागीरथी नदी मिलकर गंगा बनाती है, देवप्रयाग में जाके मिलती है, तो option number D correct answer हो जाएगा। चलते हैं आज के सेकंड क्वेश्चन की बात करेंगे, ये भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। How many delegates attended the first session of Congress in eighteen eighty five? जो आईएनसी का पहला सेशन हुआ था एटीन एटी फाइव वाला, उसमें कितने मेंबर्स ने वहां पे पार्टिसिपेट करा था, आपसे वो पूछा जा रहा है, कितने डेलीगेट्स वहां पर गए थे। ऑप्शन में है सिक्सटी टू, सेवेंटी एट, सिक्सटी एट या फिर सेवेंटी टू। तो सेवेंटी टू डेलीगेट्स ने वो अटेंड करा था, option number D correct answer हो जाएगा। ये पहला सेशन था जो कि पुणे में होने जा रहा था, फिर बाद में वो शिफ्ट करता था बॉम्बे में, है ना, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में, वहां पे जाके ये पहला सेशन वगैरह हुआ था। और जितने भी डेलीगेट थे मैक्सिमम वकील वगैरह ही थे उसमें से, और किसी भी तरह की वुमेन वहां पर नहीं देखने को मिली थी। ये इंपॉर्टेंट डाटा है जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। आगे चलते हैं, थर्ड क्वेश्चन की बात करेंगे, आपके सामने स्क्रीन में है यहाँ पर कहा जा रहा है in which of the following states of India is Manas biosphere reserve located. आपके सिलेबस के हिसाब से जो क्वेश्चन बनते हैं वो आपके सामने ला रहा हूँ। ये जो मानस बायोस्फीयर आपके सामने नाम दिया गया, ये कौन से स्टेट में आपसे वो पूछा गया है, त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय या फिर असम। तो ये असम में है, option number D correct answer हो जाएगा। मानस नाम क्यों है, आपसे एक बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था कौन सा बायोस्फीयर ऐसा है जिसका नाम वहां की रिवर के नाम पे पड़ा हुआ है। तो मानस एक रिवर है जो कि ब्रह्मपुत्र की बड़ी ट्रिब्यूटरी भी मानी जाती है, ये वो मानस रिवर के नाम पे ही इसका नाम मानस बायोस्फीयर रखा गया है। तो दो तरह के क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से, ये आपको पता होना चाहिए। और असम में है और यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की कैटेगरी में भी आती है। Option number D correct answer हो जाएगा। Fourth question, England lift the ICC men's T twenty world cup 2022 trophy after beating. England जो विनर रहा था जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होता 2022 वाला, तो इंग्लैंड ने किसको हराया था आपसे वो पूछा जा रहा है, न्यूजीलैंड, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया। तो फाइनल यहाँ पर इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी देखने को मिल रहा है, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैन ऑफ द सीरीज सैम करन था वहां पर, सबसे ज्यादा स्कोर विराट कोहली के थे, 296 स्कोर था शायद से। और अगर मैं बात करूँगा वेन्यू मैचेस हो कहाँ पे रहे थे, ये होस्ट कौन था, ऑस्ट्रेलिया होस्ट कर रहा था। तो फिलहाल विनर कौन रहा था, इंग्लैंड। इंग्लैंड का ये सेकंड टाइटल था और 5 विकेट से जीता था, है ना, कुछ एक सौ सैंतीस चालीस के करीब स्कोर था पाकिस्तान का, तो फिर उन्होंने 19 ओवर में कुछ ऐसे करके चेज करा था। तो option number B correct answer हो जाएगा। तो ये हमारे पास gk के सेक्शन के चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने कवर कर लिए। अब हम आगे चलते हैं, इंग्लिश वाले सेक्शन स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में है इंग्लिश वाले सेक्शन का। यहाँ पर कहा जा रहा है select the correct indirect form of the given sentence. Narration से क्वेश्चन बन रहा है आपके सामने, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। Do you attend the film festival at Goa every year, he asked. अब इसका आपको बताना है, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट आपको बनाना है। अब देखो ही आस्क्ड है ना, तो क्वेश्चन हम आगे कंटिन्यू करते हैं। ऑप्शन नंबर ए में ही आस्क्ड मी है, he is asking me, he had asked me, he asks me. Simple सी बात है, ही आस्क्ड तो हम इनडायरेक्ट में जाकर इसको इज प्रेजेंट में तो बिल्कुल लेके जा ही नहीं सकते। तो ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी तो वैसे ही एलिमिनेट हो जाएगा। ही हमारे पास अगर आस्क्ड है तो उसको हम प्रेजेंट में कहाँ लेके जाएंगे, वो पहले पास्ट में तो, तो ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी वैसे ही एलिमिनेट हो गया। और ही आस्क्ड का ही हैड आस्क्ड, तो ये सिंपल प्रेजेंट, अ, पास्ट टेंस था हमारे पास, तो पास्ट टेंस का पास्ट परफेक्ट भी तो नहीं बनाना है, तो ही हैड आस्क्ड भी नहीं आता, तो ही आस्क्ड का ही आस्क्ड ही आता है, तो option number A correct answer हो जाएगा। बाकी चेक करने की जरूरत नहीं थी, फिर भी आप देख लो। If I attended the film festival at Goa every year, किसी भी तरह की मिस्टेक नहीं है, option number A correct answer हो जाएगा। आगे चलते हैं, सेकंड क्वेश्चन आपके सामने जो है वो जंबल्ड सेंटेंस के ऊपर है, इनको रीअरेंज करना था। देखो A B C D pattern में क्या लिखा हुआ है, ए में लिखा हुआ है the most well known among them is the purple frog needing immediate production.
Is the purple frog needing immediate protection. Second में कहा गया the secret life of frogs is the first ever film on the amphibians of India. The film has been shot extensively in the Western Ghats. It showcases unique species of frogs which are critically endangered. तो पूरी बातचीत किस पर करी जा रही है? पहले देखो एक मूवी है सीक्रेट लाइफ ऑफ फ्रॉग्स जो कि एम्फीबियंस के ऊपर बनाई गई थी, इंडिया की पहली मूवी इस तरह से। फिर उस मूवी के बारे में, उस मूवी के क्या फीचर्स हैं, क्या क्वालिटीज हैं, वो बताई जा रही हैं। जैसे कहा गया कि जो फिल्म है वो शूटिंग उसकी वेस्टर्न घाट्स में हुई थी। फिर इसमें यूनिक स्पीशीज बताई गई थी फ्रॉग्स की जो कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड होती हैं, और एक बताया गया कि उनमें से भी एक जो है वो पर्पल फ्रॉग है। अब सीक्वेंस देखो कैसे बनेगी। जैसे ऑप्शन नंबर में अगर ए की बात करूँगा वो डी से स्टार्ट हो रहा है, इट शोकेसेस यूनिक स्पीशीज, तो इट से सेंटेंस कहाँ से स्टार्ट, बात किसकी करी जा रही है पहले वो तो आएगा ना, फिर बाद में हम उसके लिए ही शी इट वगैरह लगाएंगे। पहले बात किसकी करी जा रही है वो पता ही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी से वैसे नहीं स्टार्ट हो सकता था। कहाँ गया क्वेश्चन ये वाला? फिर आगे ऑप्शन नंबर सी की, डी की बात करेंगे, वहां पे the film has been shot है, कौन सी फिल्म पता ही नहीं है, तो वहां से भी स्टार्ट नहीं कर सकते। सही सीक्वेंस जो है वो यहीं से हो गई, the secret life of frogs, जो सीक्रेट लाइफ फ्रॉग्स वो पहली फिल्म है एम्फीबियंस के ऊपर इंडिया की। सबसे पहले तो बी हमारे पास बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। अब बी के बाद देखो क्या बनेगा। अब इसकी क्वालिटीज बताई जा रही है। क्वालिटीज में क्या बताया जा रहा है कि फिल्म की शूटिंग कहाँ पर हुई है, वेस्टर्न घाट में हुई है। बी के बाद सी आ जाएगा। फिर उसके बाद बताया कि इसमें यूनिक स्पीशीज के बारे में बताया गया फ्रॉग के जो कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, तो ठीक है। और फिर उनमें से भी एक जो पर्पल फ्रॉग है उसको ज्यादा प्रोटेक्शन चाहिए, तो सबसे सही सीक्वेंस तो ये चल रही है बी सी डी ए वाली, और आपको ये ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रही है। तो आपको पहचान है ना, पहले पहले प्रोनाउन यूज करने, नाउन यूज करने, पहले किसकी बात, फ्रॉग्स की मूवी की बात कर जाए, फिर उसकी क्वालिटी बताई जा रही है, तो सबसे पहले सेंटेंस हमें यहीं से स्टार्ट करना था। तो B C D A option number B में देखने को मिल रहा है, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है, select the most appropriate option to substitute the underline segment if there is no. ठीक है, आपके सामने एक अंडरलाइन सेंटेंस आपको देखने को मिल रहा है, पार्ट ऑफ सेंटेंस देखने को मिल रहा है। अगर आपको लगता है उसमें इंप्रूवमेंट करनी है तो कौन सा ऑप्शन आपको बेटर लग रहा है आपको वो बताना है। अगर नहीं इंप्रूवमेंट लग रही है तो कोई टेंशन नहीं है। पहले सेंटेंस के लाइन क्या है वो पढ़ लेते हैं। It is reported that every day India witnessing the death of over 2000 babies aged less than 1 year. क्या कहा जा रहा है इसमें कि ये रिपोर्ट सामने आ रही है कि हर दिन इंडिया जो है, इंडिया में 2000 से ज़्यादा बेबीज की डेथ हो रही है जिनकी एज एक साल से कम है। इस तरह से बात करी जा रही है। तो एवरी डे मतलब रोज की बात करी जा रही है कि हर रोज इतनी डेथ हो रही है एक साल से कम बच्चों की, ये रिपोर्ट सामने आ रही है। इसका मतलब क्या है कि बात किसकी करी जा रही है, प्रेजेंट की बात करी जा रही है। जब प्रेजेंट की बात करी जा रही है, it is reported that every day India witnessing तो नहीं आएगा, इंडिया के साथ क्या हो जाएगा, एस या ई एस लगे तो इंडिया विटनेसेस आ जाएगा, I N G तो कंसेप्ट बनता ही नहीं है सिंपल, अ, प्रेजेंट टेंस में, वो तो प्रेजेंट कंटिन्यूस में आ जाएगा। ये बात हम कर रहे हैं प्रेजेंट की, एवरी डे ये रिपोर्ट है कि हर रोज इतनी डेथ वगैरह हो रही है, तो प्रेजेंट की हम बात कर रहे हैं, है ना। इस तरह से हम वो शो करने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एस से एस यूज करना था। तो इंडिया विटनेसेस आपको देखने को मिल रहा है ऑप्शन नंबर सी में, इंडिया विटनेसेस द डेथ, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो आपको क्लियर हो रहा होगा। आगे चलते हैं, इंग्लिश वाले सेक्शन का फोर्थ क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर कहा जा रहा है select the wrongly spelled word, जो स्पेलिंग मिस्टेक है वो आपको बतानी है। सिंसियरली के स्पेलिंग गलत हैं, देखो सिंसियरली के स्पेलिंग क्या हो जाएंगे, S I N C E R E L Y, ये होते हैं। और जो आपको ऑप्शन दिया गया वहां पे S I N C E A R L Y दिया हुआ है, तो इसका मतलब वहां पर आपको गलत दिया हुआ है, आपको सही स्पेलिंग है तो बताने थे। तो इस तरह से आपने देखा जो करेक्ट आंसर है वो आपने बता दिया। बाकी आपको यही बोलूंगा, आप अगर अभी तक आपने फुल कोर्स नहीं ज्वाइन करा, फुल कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो या फिर VLW की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हो जिसमें फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, सब्जेक्टिव मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, और जो मॉक टेस्ट है वो अपडेटेड जो नई मार्क्स स्कीम है उसके हिसाब से तैयार करे जा रहे हैं, तो उसका लिंक आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, वहां पर जाके ज्वाइन कर सकते हो। कोर्स में भी और टेस्ट सीरीज में भी डिस्काउंट चल रहा है, कमेंट सेक्शन में लिंक मिलेगा, वहां पे जाके ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा। तो दो सेक्शन हमने अभी तक कवर कर लिए, एक हमने कवर कर लिया जनरल अवेयरनेस वाला, दूसरा हमने यहाँ पे कवर कर लिया इंग्लिश वाला। अब हम चलते हैं थर्ड सेक्शन की तरफ जो कि reasoning वाला हमारे सामने आ रहा है। तो reasoning वाले सेक्शन का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है। यहाँ पर कहा जा रहा है arrange the following words in a logical and meaningful order. इन्हें आपने एक मीनिंगफुल ऑर्डर में अरेंज करना है और सबसे बड़ी बात लॉजिकल होनी चाहिए, आपने से कुछ भी नहीं बना देना है। Flat, street, room, apartment, city. अब देखो खुद सोचो, रूम है, रूम फ्लैट के अंदर आ जाएगा, है ना। तो सबसे पहले अगर मैं रूम लेके चलूं, थर्ड नंबर लेके चलूं, रूम के बाद फ्लैट अगर मैं लेके चलूं, फ्लैट, तो फ्लैट से थोड़ा बड़ा क्या हो जाएगा, अपार्टमेंट हो जाएगा, वहां पे कई सारे लोग एक साथ रहते हैं ना, इस तरह से करके, तो फिर फोर आ जाएगा। फिर उसके बाद वो सब स्ट्रीट में आता है, तो स्ट्रीट हमारे पास सेकंड में आता है, और स्ट्रीट कहाँ पर आती है, सिटी में आती है, तो सिटी फिफ्थ नंबर पे आ रहा है। तो three one four two five, three one four two five option number C में सीक्वेंस देखने को मिल रही है, वो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद कर रहा हूँ ये कंसेप्ट भी आपको समझ आ रहा होगा, किसी तरह की डिफिकल्टी आपको यहाँ पर भी नहीं आ रही होगी। आगे चलते हैं, reasoning के आज के सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे एनालॉजी से आपसे क्वेश्चन पूछा गया, आपको कहा जा रहा है वर्क का रिलेशनशिप जूल के साथ है, तो एरिया का रिलेशनशिप किसके साथ हो जाएगा, क्या रेडियन के साथ होगा, पैरामीटर, लेंथ या फिर हेक्टेयर। अब खुद सोचो, यहाँ पर देखो वर्क की यूनिट क्या है, वर्क को हम किस में मेजर करते हैं, वर्क को हम जूल में भी मेजर करते हैं, वैसे एरिया को हम किस में मेजर करते हैं, इन ऑप्शन के हिसाब से देखा जाए तो हेक्टेयर में मेजर करते हैं ना। एक हेक्टेयर की अगर मैं बात करूंगा 2.47 एकड़ के बराबर होता है। एकड़ हम एरिया को मेजर करते हैं ना एकड़ में, वैसे ही हेक्टेयर भी एरिया मेजर करने की यूनिट है, कनाल होता है, मरला होता है, वैसे हेक्टेयर भी होता है। तो एक हेक्टेयर में लगभग ढाई एकड़ आप कह सकते हो होता है इस तरह से। तो एरिया को हम हेक्टेयर में मेजर करते हैं, इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आपको देखने को मिल रहा है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि वर्क को हम जूल में मेजर करते हो, एरिया को हेक्टेयर में मेजर करते हैं। ये रिलेशनशिप यहाँ पर बन रहा था।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है। यहाँ पर कहा जा रहा है select the option in which the numbers are related in the same way as are in the given set. एक सेट आपको दिया गया है, वो किस तरह से है, थ्री, सिक्सटी एट और फाइव, ये सेट आपको देखने को मिल रहा है। इसी सेम पैटर्न को कौन सा सेट फॉलो कर रहा है, कौन सा ऑप्शन फॉलो कर रहा है, आपको वो बताना था। तो पहले मैं आपको बता दूं यहाँ पे क्या रिलेशनशिप बन रहा है, आप वीडियो को पॉज करके भी ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे रिलेशनशिप देखो किस तरह से बन रहा है। थ्री का स्क्वायर क्या होता है, नाइन, क्योंकि मुझे पता है सिक्सटी एट पहुंचना है, ऐसे आराम से पहुंच नहीं सकता। फाइव का स्क्वायर करना है ट्वेंटी फाइव, इसका भी स्क्वायर किया, इसका भी स्क्वायर किया, दोनों को ऐड करो, ट्वेंटी फाइव प्लस नाइन कितना हो जाएगा, थर्टी फोर, है ना, थर्टी फोर। जो ऐड करने पे आ रहा है उसका मैं डबल कर रहा हूँ, तभी सिक्सटी एट मेरे पास आ रहा है। इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर ये कर दिया, जो भी आंसर आएगा उसका मैं डबल कर रहा हूँ। अब यही पैटर्न कहाँ पर अप्लाई होगा, ऑप्शन नंबर ए में अगर मैं टू का स्क्वायर करूंगा फोर, टेन का स्क्वायर करूंगा हंड्रेड, तो उसको मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, वो तो पहले ही बड़ा हो गया सेवेंटी टू से, है ना, तो वो तो बात बनने नहीं वाली है। वैसे बी में इधर ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, एक तरफ सिक्सटीन आ जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करूंगा, वो कहाँ सिक्सटी फोर, वो तो ज़्यादा बड़ा नंबर आ जाएगा, वो भी पैटर्न फॉलो नहीं हो रहा। ऑप्शन नंबर सी में फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, इनको मल्टीप्लाई करूंगा तो नाइन्टी फाइव से तो बड़ा ज़्यादा नंबर आने वाला है, वो भी बात नहीं बनने वाली है। ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ आपको टू दिया हुआ है, टेन दिया हुआ है और वन दिया हुआ है, यहाँ पे फॉलो हो रहा है। टू का स्क्वायर फोर, वन का स्क्वायर वन, इन दोनों को ऐड करने में फाइव आता है, फिर फाइव का डबल करूंगा टेन आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वहां पर पैटर्न फॉलो हो रहा था, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं आपको समझ आ रहा होगा। आप वीडियो को शेयर करोगे और कमेंट सेक्शन में बताओगे आपको क्वेश्चंस कैसे लग रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो मैंने ऐसे ही डाल दिया, सभी के सभी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, इसीलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। बस वीडियो को शेयर करना है और अच्छा रिस्पॉन्स चाहिए। अगर अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा तो बेनिफिट ये मिलने वाला है कि वीडियोस डेली आएंगी और नंबर बढ़ता जाएगा और आपकी रिवीजन अच्छे से होती जाएगी। जिसे नहीं भी पढ़ा है वो भी यहाँ पे देख देख के सीखता जाएगा, वो भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने फिगर सीरीज से आ रहा है, यहाँ पर आपको बताना नेक्स्ट फिगर कौन सी हो जाएगी। अब एक बार वीडियो को पॉज करके देखो, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे आंसर क्या आने वाला है। देखो यहाँ पे पैटर्न क्या चल रहा है, दो तरह की फिगर है। सबसे पहले जैसे आपको ये फिगर देखने को मिल रही है, इसके बीच में ट्राइंगल देखने को मिल रहा है। अब मैं नेक्स्ट वाले पार्ट में जाऊं, वहां पर क्या हो रहा है, अंदर तीन साइड वाली फिगर थी, नेक्स्ट वाले पार्ट में चार साइड वाली फिगर बन गई है, और बाहर क्या हो रहा है, बाहर तीन साइड की फिगर बन रही है। मतलब जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता जा रहा हूं, जो अंदर वाली फिगर है वो एक साइड बढ़ती जा रही है और बाहर वाली फिगर में एक साइड कम होती जा रही है। इसके बाद अगर आप ध्यान दोगे, अंदर चार साइड थी, नेक्स्ट में पांच साइड आपको देखने को मिल रही है और बाहर तीन की जगह दो साइड हो चुकी हैं। फिर उसके बाद बाहर एक साइड हो गया है, अब जो हमारा आंसर आएगा वहां पर बाहर की तरफ एक भी साइज नहीं होनी चाहिए, तो वो ऑप्शन नंबर ए में देखने को मिल रहा है। वैसे ही अंदर वाला साइज भी इंक्रीज हो रहा था, आप आराम से देख लो, समझ लो, पैटर्न मैंने आपको बता दिया, option number A correct answer हो जाएगा। तो चलो ये चार क्वेश्चन भी हमारे कंप्लीट हो गए reasoning के। तो हमारे, हमने अभी तक कितने ट्वेल्व क्वेश्चन कवर कर लिए। अब आ रही थी मैथमेटिक्स वाले सेक्शन की। तो मैथमेटिक्स से चार क्वेश्चन हमने कवर करने। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है, यहाँ पर कहा जा रहा है Ram sold a motorcycle for rupees seventy thousand. Ram ने एक बाइक बेची है, कितने रुपए में बेची? सेवेंटी थाउजेंड रुपीज में बेची है और ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट मिला है। For what price should he sell a motorcycle, अब उसे कितने प्राइस में बेचनी चाहिए सो दैट उसको थर्टी परसेंट का प्रॉफिट मिल जाए। तो एक प्रॉफिट लॉस का सिंपल सा फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है सेलिंग प्राइस का, हम बोलते हैं selling price equals to cost price. अगर प्रॉफिट हो रहा है तो यहाँ पे प्लस प्रॉफिट लगा देते, अगर लॉस हो रहा होता तो माइनस लॉस कर देते, है ना। इस बार उसने बोला कितने में बेची, सेवेंटी थाउजेंड में, तो मतलब सेलिंग प्राइस हमको पता है कितना है, सेलिंग प्राइस कितना है, सेवेंटी थाउजेंड है। कॉस्ट प्राइस हमें पता नहीं है। <clears throat> जब ये प्रॉफिट या लॉस निकालना हो वो कॉस्ट प्राइस पता होगा तभी हम बता सकते हैं कि प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। तो कॉस्ट प्राइस निकालना जरूरी है ऐसे केसेस में, हमने कॉस्ट प्राइस निकालना है। देखो हंड्रेड कितने परसेंट प्रॉफिट पे उसने बेचा था, पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट में, ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड। अब सिंपल इसकी कैलकुलेशन करनी है। देखो ये one twenty five by hundred बन जाएगा ना, इसको मैं ऐड करूंगा one twenty five by hundred बन जाएगा। अब जब मैं इसको दूसरी तरफ लेकर आऊंगा तो ये क्या हो जाएगा, सेवेंटी थाउजेंड, तो यहाँ पे ऐसे ही रहने दो, into one, one hundred by twenty five हो जाएगा ना, ये हमारे पास कॉस्ट प्राइस आ जाएगा। तो यहाँ से अगर मैं सॉल्व करूंगा ट्वेंटी फाइव को फोर से करो हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करो, फाइव को मल्टीप्लाई करो वन से, फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करो, फिर तीन जीरो और लगा दो, zero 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 four four sixteen, तो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड जो है वो कॉस्ट प्राइस थी। पहले जो बाइक थी वो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ की थी, उसे सेवेंटी थाउजेंड में बेची है। अब जब भी प्रॉफिट लॉस पता करना हो हमें कॉस्ट प्राइस पता होना चाहिए। अब कॉस्ट प्राइस आपको पता लग गया, अब उसको क्या करना है, उसको थर्टी परसेंट का प्रॉफिट चाहिए तो वो कितने में बेचेगा, मतलब आपको क्या निकालना है, सेलिंग प्राइस निकालना है। उसको कितना प्रॉफिट चाहिए, उसको पच्चीस के तीस, उसको तीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए। सेलिंग प्राइस आपको पता है अब कितना है, सेलिंग प्राइस तो आपको निकालना है कि कितने में बेचेगा उसको प्रॉफिट होगा, वही तो आपको निकालना है। कॉस्ट प्राइस आपको पता है कितना है, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, और कितना प्रॉफिट चाहिए, तीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए, तो वही हंड्रेड प्लस थर्टी में करूंगा वन थर्टी बन जाएगा ना, तो मैं सीधा वन थर्टी लिख लेता हूँ, वन थर्टी अपॉन हंड्रेड। इसी तरीके से रहने वाला है, ये दो जीरो और दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, बस मल्टीप्लाई करना है। फिफ्टी सिक्स को अगर मैं थर्टीन से मल्टीप्लाई करूँ या ऐसे भी करूँ, फिफ्टी सिक्स को मैं टेन से मल्टीप्लाई करूँ फाइव सिक्सटी आ जाएगा, तो पचास और डेढ़ सौ, एक सौ साठ, एक सौ बहत्तर, एक सौ अठहत्तर है ना, ऐसे ऐड करना पड़ेगा।
ये आठ हो जाएगा, सात और छः तेरह हो जाएगा, पाँच एक छः एक सात, सेवन थर्टी एट हो जाएगा। तो सेवन थ्री एट तो दो ज़ीरो। ये आपको कहाँ पर देखने को मिल रहा है? कोई मिस्टेक हुई है क्या? सात तीन दस तीन, ये फिफ्टी सिक्स फाइव सिक्सटी हो गया ना, फिर पचास और डेढ़ सौ, one fifty six, one sixty two, one sixty eight, ठीक है, यहाँ पे वन सिक्सटी एट आता है, ठीक है। तो सेवन टू एट जीरो जीरो आपको देखने को मिल रहा है ऑप्शन नंबर सी में, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर वो इतने में बेचेगा तो इसको तीस परसेंट का प्रॉफिट होने जा रहा है। तो ऐसे केसेस में क्या करना होता है, जब आपको बोला गया कि उसको इतना प्रॉफिट इतना लॉस चाहिए, तो आपको पहले कॉस्ट प्राइस निकालना है। एक बार कॉस्ट प्राइस निकल गया, फिर सिंपल वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है और फॉर्मूला आपको ये याद रखना है। तो इस तरीके से आप ये वाले क्वेश्चन बड़े आराम से कवर कर सकते हो। हम अभी आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है मैथमेटिक्स वाले सेक्शन से। यहाँ पर देखो कहा जा रहा है if cos theta plus sine theta upon cos theta minus sine theta equals to eight, तो बताओ कॉट थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी। तो हमें दिया क्या है यहाँ पर, एक बार हम उसके हिसाब से चल लेते हैं। हमें यहाँ पर दिया हुआ cos theta plus sine theta, हमें दिया हुआ cos theta plus sine theta upon cos theta minus sine theta, ये किसके बराबर दिया हुआ है, ये हमें एट के बराबर दिया हुआ है ना। तो हम सॉल्व कर लेते हैं। तो cos theta plus sine theta को वैसे ही रख दो, इसको वहां पर ले जाओ तो क्या बन जाएगा, eight cos theta minus eight sine theta, है ना, ऐसे हो जाएगा। अब मैं कॉस थीटा एक तरफ करता हूँ, साइन थीटा एक तरफ करता हूँ, ये एट कॉस थीटा जब यहाँ पर आ जाएगा तो, या फिर अगर मैं ऐसे करूँ एट साइन थीटा को जब मैं यहाँ पर लेकर आऊंगा तो नाइन साइन थीटा बन जाएगा, ये वाला एट यहाँ पे क्या प्लस का बन जाएगा और एक ये ऐड कर दूंगा, वैसे जब इसको वहां पर ले जाऊंगा तो माइनस हो जाएगा। तो आठ कॉस थीटा में से एक कॉस थीटा निकालेंगे तो सेवन कॉस थीटा आ जाएगा। आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए कॉट थीटा। तो कॉट थीटा किसके बराबर होता है, कॉस अपॉन साइन के बराबर होता है, है ना। तो कॉस अपॉन साइन के बराबर तो नाइन अपॉन सेवन आपको देखने को मिलेगा। तो नाइन अपॉन सेवन कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बेसिक सा क्वेश्चन था, वो भी आपने कवर कर लिया। मैथमेटिक्स की कैटेगरी में थर्ड क्वेश्चन भी आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है। वीडियो ज्यादा बड़ी तो नहीं बन रही है, थोड़ी बड़ी बनेगी कोई बात नहीं। यहाँ पर कहा जा रहा है rupees sixty three hundred, rupees sixty three hundred है वो आपको डिवाइड करने एक्स वाई जेड में, इस तरह से डिवाइड करने की एक्स और वाई की ratio seven is to five बन जाए, वाई और जेड की ratio five four is to three बन जाए। तो बताओ वाई का शेयर कितना है। ऐसे केसेस में हमें एक्स वाई जेड है ना, तीनों की रेशियो निकालनी होती है। तो वो कैसे निकालते हैं, सिंपल सा तरीका आपको बताया हुआ है। एक्स वाई जेड यहाँ पर लिख दो, एक्स और वाई की रेशियो कितनी है सेवन is to five, Y और जेड की रेशियो कितनी है फोर इज टू थ्री।
तो यहाँ पे जो भी पास में होता है वो लिख देते हैं, यहाँ पे जो भी नंबर पास में होता है वो लिख देते हैं। सेवन को फोर से मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी एट, फाइव को फोर से करो ट्वेंटी, फाइव को थ्री से करो फिफ्टीन। तो वाई का शेयर फिलहाल कितना है, ट्वेंटी अपॉन इन तीनों बीस, बीस चालीस, दस पचास, फिफ्टी एट, सिक्सटी थ्री, है ना। वाई का शेयर कितना है, ट्वेंटी अपॉन तीनों के शेयर में अगर देखूंगा सिक्सटी थ्री, तो टोटल डिवाइड कितने रुपीज करने हैं, सिक्सटी थ्री ने डिवाइड करने हैं, तो सिक्सटी थ्री हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो। सिक्सटी थ्री को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेंटी को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास आंसर है टू थाउजेंड। आपको कहाँ पर देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, है ना। ऐसे केसेस में एक्स वाई जेड की रेशियो निकाल दो तो बस, अगर इसकी रेशियो बोली तो मैं फिफ्टीन अपॉन सिक्सटी थ्री कर लेता, इसकी बोली तो मैं ट्वेंटी एट अपॉन सिक्सटी थ्री कर लेता, जिसका पूछा है उसके हिसाब से देख लेना है। आगे चलते हैं मैथमेटिक्स के लास्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। यहाँ पर देखो कहा जा रहा है fifteen man can complete a task in ten days, पंद्रह आदमी जो किसी टास्क को दस दिनों में कंप्लीट करते हैं। In how many days can twenty man complete same task, same task को कितने दिन में आदमी कंप्लीट करेंगे, बीस आदमी। तो यहाँ पर हमारे फॉर्मूला था एम डी एच वाला, है ना। तो यहाँ पे खाली मैन और डेज ही हम M one D one equals to M two D two कर लेते हैं। पहले साइड में कितना दिया हुआ है, पहले साइड में बोला हुआ है फिफ्टीन मैन, एम वन फिफ्टीन हो जाएगा। कितने दिन का टाइम लगा रहे हैं, टेन डेज का टाइम लगा रहे हैं, डी वन टेन हो जाएगा। दूसरे साइड में ट्वेंटी मैन है, डेज तो हमको निकालने कितने दिनों में काम खत्म करेंगे, बस कैलकुलेशन ही तो करनी है हमारे पास। तो यहाँ पर अगर मैं करूंगा तो फिफ्टीन इंटू टेन अपॉन ट्वेंटी ऐसी हो जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा, फिफ्टीन अपॉन टू कितना हो जाएगा, सेवन पॉइंट फाइव डेज। तो साढ़े सात दिनों में काम कंप्लीट करेंगे, वो आपको ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कंप्यूटर का सेक्शन स्टार्ट हो रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है, व्हाट आर द, कहाँ गया स्पीड ऑफ, स्पीड ऑफ, कहाँ गया क्वेश्चन ये, हाँ, what are the units use to count the speed of a printer. Printer की स्पीड आपको अगर मेजर करनी है तो कौन से यूनिट यूज करते हो। देखो ऑप्शन के हिसाब से देखा जाए तो पीपीएम पार्ट्स पर मिनट है ना, ऐसे करेक्टर पर सेकंड भी हम करते हैं, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से चलेंगे तो पीपीएम पेजेस पर मिनट आपको देखने को मिल रहा है। Option number C correct answer हो जाएगा। एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आपके सामने स्क्रीन में आएगा, इन एम एस एक्सेल 2019 कौन सी शॉर्टकट की हम यूज करते हैं टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए, किसी सेल के टेक्स्ट को अगर हमें बोल्ड वगैरह करना है तो कंट्रोल प्लस टू, ऐसे बी भी करते हैं, वो बोल्ड अनबोल्ड करने के लिए कर लेते हैं, तो ऑप्शन के हिसाब से कंट्रोल प्लस टू हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की बात करेंगे जो आपके सामने एग्जाम में आया हुआ था, which of the following is an antivirus software. इनमें से कौन सा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, solid works, blue fish, viral boost, quick heal. तो क्विक हील तो मैं काफी समय से ये यूज करता था, आप इसे कौन यूज करता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा।
और आज के लास्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, which device is used in computers of third generation in place of transistor. अभी कुछ दिन पहले ही वीडियो अपलोड किए थे जनरेशन ऑफ कंप्यूटर के ऊपर, वहां पे बताया था कि पहली जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब यूज कर रहे थे, फिर सेकंड में ट्रांजिस्टर आ गए, फिर थर्ड में इंटीग्रेटेड सर्किट आ गए थे। तो वही आपको ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल रहा है, इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी जिसे हम कहते हैं। तो option number C correct answer हो जाएगा। इसी के साथ आज की वीडियो हम कवर कर रहे हैं, एंड कर रहे हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो में कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को शेयर करोगे, वीडियो का फीडबैक आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। थैंक यू, जय हिंद।